भाई दूज भाई दूज का त्योहार भाई बहन के स्नेह को सुद्रिण करता है, यह त्योहार दीवाली के दो दिन बाद मनाया जाता है हिंदु धर्म में भाई बहन के स्नेह प्रतीक दो त्योहार मनाय जाते हैं एक रक्षा बंधन जो श्रावन मास की पुर्णिमा को मनाया जाता है इसमें भाई बहन की रक्षा करने की प्रतिग्या करता है दूसरा त्योहार है भाई दूज इसमें बहने भाई की लंबी आयू की प्राथना करती है भाई दोज का तिवहार कार्तिक मास की दियूदियतिधी को मनाया जाता है भाई दोज को प्रात्रि द्वितिया भी कहती है इस पर्व का प्रमुख लक्ष्म भाई तथा बहन के पावन संबंध वा प्रेमभाव की स्थापना करना है इस दिन बहने बेरी पूजन भी करती है इस दिन बहने भाईयों के स्वस्त एवं दिरगायों होने की मंगल कामना करके तिलक लगाती है इस दिन बहने भाईयों को तेल मलकर गंगा युमना से सनान भी कराती है यदि गंगा युमना में नहीं नहाया जा सके तो भाई को बहन के घर नहाना चाहिए यदि बहन अपने हाथ से भाई को जीमाए तो भाई की उम्र बढ़ती है और जीवन के कष्ट दूर होते है इस दिन चहिए कि बहने भाईयों को चावल खिलाएं इस दिन बहन के घर भोजन करने का विशेश महत्व है बहन चचेरी अत्वा ममेरी कोई भी हो सकती है यदि कोई बहन न हो तो गाय, नदी, आधि इस्त्रित्व पदार्थ का ध्यान करके अत्वा उसके समीप बैठ कर भोजन कर लेना भी शुब माना जाता है इस दिन गोधन कुटने की प्रथा भी है गोबर की मानो मुर्ती बना कर छाती पर इंट रख कर इस्त्रियां उसे मूसलों से तोड़ती है इस्त्रियां घर घर जाकर चना, गोम तथा भटकईयां चराओ कर जिवा को भटकईयां के काटे से दागती भी है दोपहर परियंत यह सब करके बहन भाई पूजा विधान से इस पर्व को प्रशन्दता से मनाते हैं इस दिन यमराज तथा यमुना जी के पूजन का विशेश महत्व है भाई दोज की पुर्णाडिक कथा आईए मैं आपको सुनाती हूँ भगवान सुर्य नारायन की पत्नी का नाम छाया था उनकी कोख से यमराज तथा यमुना का जन्म हुआ था यमुना यमराज से बड़ा स्नेह करती थी वह उससे बरावर निवेदन करती कि इश्ट मित्रों सहीद उसके घर आकर भोजन करो अपने कारे में व्यस्त यमराज बात को टालता रहा कार्तिक शुकल का दिन आया यमुना ने उस दिन फिर यमराज को भोजन के लिए निमंत्रन दे कर उसे अपने घर आने के लिए बचन बद्ध कर लिया यमराज ने सोचा कि मैं तो प्राणों को हरने वाला हूं मुझे कोई भी अपने घर नहीं बुलाना चाहता है बेहन जिस सद्भावना से मुझे बुला रही है उसका पालन करना मेरा धर्म है बेहन के घर आते समय यमराज ने नरक निवास करने वाले जीवों को मुक्त कर दिया यमराज ने अपने घर आया देखकर यमुना जी की खुशी का ठीका अना नहीं रहा उसने सनान कर पूजन करके ब्यंचन परोस कर भोजन कराया यमुना द्वारा किये गए आतित्थ से यमराज ने प्रशन होकर बेहन को वर मांगने का आदेश दिया यमुना ने कहा कि भद्र आप प्रतिवर्स इसी दिन मेरे घर आया करो मेरी तरह जो भी बेहन इस दिन अपने भाई को आदर सतकार करके टीका करके उसे तुम्हारा भै न रहे यमराज ने तथास्तु कहकर यमना को अमुल्व वस्त्राभुशन देकर यमलोग की राह ले ली इसे दिन से पर्व की परंपिरा बनी ऐसी मान्यता है कि जो आतित्य स्विकार करते हैं उन्हें यम का भै नहीं रहता इसलिए भै आदोज को यमराज तथा यमना का पूजन किया जाता है